नमस्कार दोस्तों, Sadhna kitchen Bihari चैनल में आप सभी को बहुत बहुत स्वागत है। तो चलिए दोस्तों, आ गया है इजी तरीका से घर पे बनाने वाली रेसिपी, लेकिन रहेगा तरीका एकदम हलवाई जैसा। हलवाई के स्टाइल में balushahi घर पे बनाइए दोस्तों, बहुत ज़्यादा रस से भरपूर एकदम रसीला रसीला है दोस्तों। देखिए इसका लुक अंदर से मैं तोड़ के दिखा रही हूँ, बहुत ज़्यादा खास बनेगा। अगर एक एक ट्रिक को फॉलो किए और ध्यान से देखें तो बहुत ज़्यादा स्पेशल balushahi घर पे बना सकते हैं हलवाई की तरह। जैसा हलवाई का ट्रिक होता है दोस्तों, ऐसा सेम ट्रिक मैं बताने जा रही हूँ, लेकिन एक एक तरीका को ध्यान से देखिएगा और वीडियो को फुल वॉच कीजिएगा। वीडियो बीच में स्किप मत कीजिएगा दोस्तों, नहीं तो आपको ये रेसिपी इतना ज़्यादा खास नहीं बन पाएगा। बहुत ज़्यादा खास बना है दोस्तों, देखिए इसमें से एकदम बूंद बूंद चाशनी टपक रहा है। तो ऐसी ऐसी अनोखी मिठाई की रेसिपी देखने के लिए दोस्तों मेरा चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और रोज़ के नोटिफिकेशन पाएंगे आप लोग। सब्सक्राइब करने के बाद में रोज़ वीडियो आप लोग तक पहुंचेगा, इसलिए हमें सपोर्ट कीजिए, मेरा चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। देखिए इस तरह से कढ़ाई में डालते ही बिखर गया है balushahi दोस्तों। इसमें ऐसा ऐसा ट्रिक लगा है ना, जैसा हलवाई का ट्रिक होता है, हलवाई का अंदाज होता है, तो सेम अंदाज में मैं बनाने जा रही हूँ दोस्तों। देखिए कढ़ाई में इसका लुक कितना खास लग रहा है और बहुत ज़्यादा जूस एब्जॉर्ब किया है दोस्तों। तो इस रेसिपी को बनाना बिल्कुल बनता है। अगर इंस्टाग्राम फेसबुक पेज पे वीडियो देखते होंगे दोस्तों तो फॉलो कीजिएगा और हमें यूट्यूब चैनल को सपोर्ट कीजिए। वीडियो पसंद आने पर लाइक शेयर कमेंट कीजिएगा। तो चलिए मैं चलती हूँ अब बनाने। इसके लिए लेना है एक पेन या कढ़ाई बैठाइए, उसमें एक कप या कटोरी के माप लीजिए। डेढ़ कप मतलब चीनी है और उसी कप से मैं पानी डाल रही हूँ दो कप। डेढ़ कप चीनी, दो कप पानी। चाशनी का ये सही तरीका है दोस्तों और सही एकदम सही माप है। तो अब इसको चूल्हा ऑन करके घुलने मिलने तक पहले पकाइए, फिर इसका दिखाऊंगी कि इसका लुक कैसा बना और कितना देर तक पका और कितना परफेक्ट होना चाहिए। तो वीडियो पे बने रहिएगा। पहले इसको पकने दीजिए आराम से पाँच से सात मिनट तक। मीडियम फ्लेम पे इसे पकाइएगा जिससे पानी ज़्यादा सूख न जाए और चाशनी तैयार भी ना हो। तो ऐसा काम मत कीजिएगा दोस्तों, मीडियम टू लो पर इसे बढ़िया पकाइए जिससे चाशनी थोड़ा चिपचिपी बने। तो देखिए दोस्तों अब इसका फ्लेम मैं लो रखी हूँ। अब इसको मैं लुक दिखा रही हूँ। देखिए एकदम एक तार ऐसे बन रहा है गाढ़ा गाढ़ा सा। करछी पर ऐसे उंगली लगाते ही इसमें धारी बन जाए, इस तरह से चाशनी होना चाहिए। चाशनी का एकदम परफेक्ट आइडिया मैं बताई हूँ। ऐसा चाशनी अगर बनाएंगे ना तो आपका balushahi एकदम रसीला बनेगा दोस्तों, बहुत ज़्यादा खास बनेगा। अब चलिए maida की तरफ चाशनी रख दीजिए उतार के चूल्हा से। अब एक कप maida में खाने वाला छोटा स्पून से एक तिहाई हिस्सा नमक, 240 ग्राम का कप है maida वाला और चीनी वाला 220 ग्राम का था, इतना ध्यान दीजिएगा। अब लेना है उसी उतना ही जितना नमक लिए उतना ही baking powder और उतना ही meetha soda. अब इसमें डालना है 50 ग्राम के अंदाज refined oil डालिए या घी डालिए, मैं घी डाल रही हूँ। घी डालिएगा तो थोड़ा इस तरह से ढीला कर लीजिएगा तब। और इसमें दो से तीन बूंद foot color मैं डाली हूँ दोस्तों, इसका लुक बहुत खास बनेगा, देखिएगा। आप लोग देखते ही हैरान हो जाएँगे कि वाह, बहुत मस्त तरीका रहा है इस रेसिपी का। तो देखिए इसको पहले मिक्स कर लेना है बढ़िया से, मुठरी बंधाने तक मिक्स हो जाना चाहिए, जिसमें नमक, baking powder, meetha soda soda सब बढ़िया से हर जगह मिक्स हो जाए। तो देखिए इसका मुठरी बंधाने लगा है। अब इसमें हल्का हल्का पानी डाल करके छींटा लगा लगा करके इसे गूंथिएगा। ज़्यादा पानी एक बार में मत डालिएगा, नहीं तो गीला हो जाएगा। और ज़्यादा दाब से नहीं गूंथिएगा आटा को, मतलब maida को, हल्के हाथों से इसे घुमा फिरा करके कीजिएगा, जिससे लेयर बहुत बढ़िया बने दोस्तों balushahi का। तो देखिए हल्का हल्का पानी मैं डाल रही हूँ, सेम प्रोसेस ध्यान दीजिएगा दोस्तों। और देखिए मैं आटा मतलब लगाने वाला तरीका पूरा प्रोसेस आपको दिखा रही हूँ दोस्तों, बीच में इसकी वीडियो नहीं करी हूँ। तो देखिए इस तरह से इसे हल्के हाथों से घुमा फिरा करके ऐसा डो तैयार करना है। इस तरह के डो तैयार हो गया ना, तो अब इतना इतना लेना है, इतना इतना सा लेना है और इसे राउंड राउंड पूरा सा ऐसे मतलब घुमाइएगा लगातार कंटिन्यू इस तरह से राउंड राउंड घुमाना है, जिससे इसका थोड़ा जैसे पानी में भौरी बनता है ना, जहाँ ज़्यादा गड्ढा रहता है, उस तरह से इसका डिजाइन बन जाएगा। अगर लगातार इस तरह से घुमाएंगे दोनों हाथ से, एक तर एक ऊपर हाथ रख के, तो इसका बहुत बढ़िया balushahi का लुक बनेगा दोस्तों। तो इस लुक बना के, मतलब ढेर लोग बोलते हैं नहीं बढ़िया लुक बनता है balushahi का। तो देखिए अब इसे मोटा वाला अंगुली से, अंगूठा से इसे दबा करके हॉल बन गया। हॉल आर पर बनाइएगा इसमें और इसका सारा प्रोसेस देखते जाइए, लेकिन ये तरीका फॉलो कीजिएगा कि कंटिन्यू घुमाएं कि जिसे भौरी की तरह ये balushahi घूमे और इसका लुक बढ़िया बने, एकदम halvai की तरह। तो देखिए दोस्तों इस तरह से करके और बीच में मोटा वाला अंगूठा से हॉल बनाइएगा, जिससे हॉल आर पार बने, तभी चाशनी बढ़िया एब्जॉर्ब करेगा। देखिए इस तरह से, तो इसी तरीका से सेम प्रोसेस करके दोस्तों आप लोग पहले इसे गढ़ के तैयार कर लेना है, कर लीजिएगा। और इसे सारा तैयारी हो जाने के बाद में फिर अगला प्रोसेस पे बने रहिए। तो देखिए इस तरह से हो गया है तैयार, इसका लुक अभी देख लीजिए कितना खास बना है। तो सेम तरीका अपनाइएगा दोस्तों। अब चलिए कढ़ाई की तरफ। कढ़ाई में डालना है रिफाइंड डालिए या घी डालिए, कुकिंग ऑयल डालिए या घी डालिए, सरसों का तेल में नहीं बनाइएगा।
अब इसमें डूबने तक ऑयल गरम कर लेना है डालकर, मतलब तेल बढ़िया गरम हो जाएगा ना तब फ्लेम को लो कर दीजिएगा, तब डालिएगा balushahi. इतना ध्यान दीजिएगा, फ्लेम को लो कर दीजिएगा तेल गरम हो जाने पर, और तब फ्लेम लो करके और balushahi को डाल करके धीमी आंच पे पकाना है। ज़्यादा हाई और मीडियम फ्लेम ना रखिएगा और आंच ना रखिएगा दोस्तों, एकदम धीमी आंच पे इस तरह से पका करके और उलट पलट दोनों तरफ से करना है। देखिए इसको उलट पलट करते करते इसका लुक कितना खास लगेगा और लास्ट का प्रोसेस देखिएगा कढ़ाई में एकदम लेयर लेयर बिखर जाएगा दोस्तों। तो कढ़ाई में पकते वक्त देखिएगा वही तरीका आपको अंदाज लग जाएगा कि सच में ये balushahi तो चाशनी एब्जॉर्ब करेगा ही करेगा, कहाँ जाएगा चाशनी। ऐसा balushahi अगर लेयर लेयर बिखरने वाला बने तो चाशनी जाएगा कहाँ, चाशनी तो इसके अंदर एब्जॉर्ब करेगा ही करेगा दोस्तों। एकदम हलवाई का तरीका प्रोसेस बताई हूँ, लेकिन वीडियो को फुल वॉच करके और एक एक पॉइंट को फॉलो कीजिएगा, ध्यान दीजिएगा दोस्तों। बीच में स्किप करके और बोलेंगे कि बना नहीं सही तरीका, तो मतलब बीच में स्किप मत कीजिए दोस्तों। इसमें लास्ट तक का प्रोसेस एक एक ऐसा है कि जो आप स्किप कर दिए तो ध्यान से हट जाएगा, बढ़िया से नहीं बन पाएगा। तो देखिए इसका लुक अभी पता चल गया कढ़ाई में कितना बढ़िया से एकदम इसमें दरार बन गया है दोस्तों, क्रैक्स आ गया है। तो ये balushahi तो सच में ना इतना यूनिक बनेगा दोस्तों कि आप लोग हैरान हो जाएंगे बनाने के बाद, लेकिन तरीका सेम फॉलो कीजिएगा। और मेरा वीडियो रहता है दोस्तों जैसे कंटिन्यू बनता है वैसे, बीच में स्किप किया हुआ वीडियो मेरा रहता नहीं है, लेकिन इतना ध्यान दीजिएगा आप लोग भी स्किप मत कीजिएगा, बीच से हट के और लास्ट पॉइंट शुरू पॉइंट मत देख के हट जाइएगा, नहीं तो ये रेसिपी आपसे बन नहीं पाएगा। फुल फुल वॉच कीजिए वीडियो को और इस तरीके से करिए। देखिए हल्का हल्का गोल्डन कलर भी आ गया। पाँच से सात मिनट ये लो फ्लेम पे पका है। अब चाशनी हल्का ठंडा है दोस्तों, तब तक के लिए अभी पक रहा है उधर, तब तक चाशनी हल्का सा सुसुम गर्म कर लेना है। तो देखिए दोस्तों अब ये पक गया है बढ़िया, इसका कलर देखिए कितना बढ़िया, एकदम मस्त। तो अब इसको एक एक करके निकाल लीजिए और फिर इसे गर्मा गर्म चाशनी में डाल देना है। इसे एक एक करके निकाल लेने के बाद में पहले अभी प्लेट में रखिए, फिर उसके बाद गर्मा गर्म चाशनी में एक एक करके मैं डाल के दिखाऊंगी दोस्तों। वीडियो में बने रहिएगा और देखिएगा इसको मैं कैसे उलट पलट करके चाशनी एक जॉब करवाऊंगी और कम चाशनी में कैसे एक जॉब होगा वो वीडियो पे बने रहिए। देखिए ज़्यादा कोई चाशनी नहीं है कि बच के इतना बर्बाद हो जाए, एकदम थोड़ा सा चाशनी बना है दोस्तों। और इतना ही चाशनी में देखिए इसका तरीका आप लोग कि किस तरह से बढ़िया सा एक जॉब कर लेगा। पहले डाल देना है और फिर एक चांस उलट पलट कर देना है।
एक चांस उलट पलट हो जाने के बाद में बढ़िया से इधर उधर हो जाएगा, तब फिर ऊपर से करछी से चाशनी डालते रहिए और उस तरीका को डालते डालते कुछ देर तक इस तरह से करते रहना है, जिससे कम चाशनी में बहुत ज़्यादा रसीला ये balushahi बन के हो जाए तैयार। डूबने भर तो ये चाशनी नहीं है दोस्तों, देख ही रहे हैं। डेली अगर कुछ न कुछ रेसिपी बनता है तो ज़्यादा चाशनी इधर उधर बर्बाद होता है दोस्तों, इसलिए तरीका मैं आप लोग को भी बता रही हूँ कि देखिए कम चाशनी बनाइए जिसे बर्बाद ना हो और इस तरह से इस तरीका को फॉलो करके जैसे मैं करछी से ऊपर से डाल रही हूँ, आप लोग कोई भी चाशनी वाला रेसिपी बना सकते हैं दोस्तों। देखिए कितना बढ़िया से चाशनी ऊपर से पड़ रहा है। फिर इसका लास्ट का प्रोसेस देखिएगा कि इसी तरीके से ये कितना बढ़िया एब्जॉर्ब भी कर लेगा। तो अभी इस तरीके से करते रहिए दो से तीन मिनट, चार मिनट तक आराम से। तो दोस्तों इंस्टाग्राम Facebook page को फॉलो ज़रूर कीजिएगा, इतना ध्यान फिर से मैं दिलवा रही हूँ, और यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक कमेंट कीजिएगा और शेयर ज़रूर कीजिएगा नाता रिश्तेदार में। तो देखिए दोस्तों इस तरह से हो गया है चाशनी एक जॉब, वाओ एकदम झलक रहा है दोस्तों, देख ही रहे हैं आप लोग, बहुत ज़्यादा मस्त तरीका है, कितना बढ़िया झलकने लगा चाशनी। अब इसे एक पर एक करके रखिए कि एक्स्ट्रा चाशनी जो है ना नीचे आ जाएगा और इसमें एक जॉब वाला चाशनी खाली बचेगा। तो देखिए दोस्तों अब इसे प्लेट में मैं लगा रही हूँ। इसको बनाते बनाते ही मुंह में पानी आने लगता है, इतना ज़्यादा बढ़िया बनता है ना कि सच में आप लोग इस ट्रिक को फॉलो करके एक बार बनाइए ऐसा balushahi. देखिए इसका लुक कितना खास लग रहा है, देखने से जितना बढ़िया लग रहा है ना दोस्तों, खाने से ही बहुत ज़्यादा बढ़िया मस्त लगेगा। तो देखिए इसका लुक कितना खास लग रहा है कि इतना चाशनी एब्जॉर्ब कर लिया कम चाशनी में भी। अब ऊपर से थोड़ा ड्राई फ्रूट लगा दीजिए, अगर कंटेनर में रखना है उसमें भी रखिए, खाइए सप्ताह दिन तक आराम से। और अगर अब अभी के अभी तुरंत खाना है बनाना है तो इस तरीके से प्लेट बर्तन में रख लीजिए। देखिए इसका लुक कितना बढ़िया बना है, इसको मैं तोड़ के भी दिखाऊंगी। तो दोस्तों एक छोटा सा कमेंट ज़रूर कीजिएगा ऐसी ऐसी अनोखी मिठाई की रेसिपी के लिए। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा, रिश्तेदारों में दोस्तों में शेयर कीजिएगा इस वीडियो को, जिसे सब लोग इजी तरीका से बना पाएँ ऐसी ऐसी अनोखी रेसिपी। तो देखिए दोस्तों इसको मैं तोड़ के दिखा रही हूँ कितना मस्त बना है, और जबकि ज़्यादा देर भी नहीं छोड़ी हूँ इसको, पाँच मिनट से छः मिनट तक चाशनी में। देखिए इसका लुक अंदर से मस्त है दोस्तों एकदम, इसमें से चाशनी टपकने लगता है जब इसको तोड़िए तो इतना ज़्यादा इसमें चाशनी एब्जॉर्ब किया है, देख ही रहे हैं आप लोग अंदर तक कितना बढ़िया ये बना है पहले।
तो इस रेसिपी को ट्राई कीजिए। ऐसी ऐसी स्वीट डिश के वीडियो अगर देखना है तो मेरा चैनल को सब्सक्राइब करके जाइए चैनल पे एक बार आप लोग, और तरह तरह के नई नई रेसिपी देखिए, बनाइए, सीखिए और घर पे बनाकर खाइए। होममेड रेसिपी खाइए दोस्तों, बाहर के सामान खाना ज़्यादा हेल्दी नहीं होता है। देखिए इसका चाशनी कितना बढ़िया से निकल रहा है। तो इस रेसिपी को ट्राई करना बनता है। और कैसी लगी हमारी रेसिपी आप लोग बताइए कमेंट करके, प्लीज़ एक कमेंट ज़रूर कीजिए दोस्तों। देखिए मैं तोड़ के भी दिखा रही हूँ, खाने में तो एकदम मस्त लगा। तो इस रेसिपी को बनाइएगा आप लोग और हमारा चैनल को सपोर्ट कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा। ऐसी नई नई रेसिपी देखने के लिए मेरा वीडियो में बने रहिएगा। आप लोग से रिक्वेस्ट है। हम फिर मिलेंगे आप लोग के साथ नई नई रेसिपी के साथ अगले दिन दोस्तों। तब तक के लिए बाय बाय।